Robert Vadra आज एक बार फिर अपने संसद पहुँचने की बात कहते दिखाई दिए। Robert vadra ने कहा कि priyanka gandhi के संसद में जाने के बाद वो भी जाएँगे संसद। हालाँकि ये होगा कैसे, ये robert vadra ने नहीं कहा। अब इसके साथ साथ robert vadra ने लीडर ऑफ ऑपोजिशन को लेकर rahul gandhi को सबसे बेहतर व्यक्ति बताया। उन्होंने कहा कि मुझे पूरा यकीन है कि इंडिया अलायंस मिलकर rahul gandhi को नेता प्रतिपक्ष बनाएगा, क्योंकि rahul gandhi में बहुत काबिलियत है। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, गर्मी इतनी बढ़ी हुई है दिल्ली में, तो वो शरबत पिला रहे थे सड़क किनारे लोगों को, उसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। तो वो तो ये सब काम वो करते रहते हैं, सामाजिक सेवा जो है वो करते रहते हैं, और लेकिन इसके बदले में वो चाहते हैं कि उनको उनकी पार्टी संसद भेजे, उनकी नहीं मतलब उनकी पत्नी की पार्टी, वो नहीं हो पा रहा है। सुन लेते हैं उनको।
मैं हमेशा जब किसी ने पूछा कि आप पहला कदम कब लेंगे संसद में, मैंने हमेशा बोला कि जब प्रियंका सांसद बनेंगी और संसद में होंगी उसके बाद मैं अपनी अपना प्रचार करूँगा, अपने तरीके से सोचूँगा। पर पहले मुझे लगा था कि उनकी जगह संसद में है, तो मैं बहुत खुश हूँ। पर अभी तो wayanad से जीतने की ज़रूरत है। मैं राहुल को बहुत क्लोजली जानता हूँ, मेरे भाई जैसे हैं। अगर वो एलओपी होंगे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे, मेरे ख्याल से तो अच्छा ही होगा और इंडिया गठबंधन भी उन्हीं को चुनेगी। मेरी चाहत होगी कि अगर वो लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनेंगे तो पार्लियामेंट बहुत अच्छा चलेगा, लोगों के हित में बात होगी और लोगों की बात बुलंद होगी।
दो बातें हैं देखिए इसमें। एक, उन्होंने कहा कि प्रियंका पहले चली जाएँ, पहले wayanad वो जीत जाएँ, फिर मैं अपनी बात करूँगा, मैं मैं भी जाना चाहता हूं संसद। दूसरा, लीडर ऑफ ऑपोजिशन को कहा कि rahul gandhi सबसे बेहतर व्यक्ति होंगे। जी
नहीं, देखिए, Robert vadra जिस तरह से बात करते हैं, कभी उसमें बड़ी बेचारगी दिखती है, कभी बड़ी लाचारी दिखती है, कभी लगता है कि नहीं नहीं वो परिवार के दामाद हैं तो उस तरह से बात कर रहे हैं, कभी लगता है कि उनके और राहुल के रिश्ते बड़े शानदार हैं। फिर जो समीर जी ने रहस्य उद्घाटन किया था, जिसको हम लोगों ने चेक किया, अब तो एक कदम और आगे बढ़ गया है कि अभी तक राहुल रॉबर्ट एक दूसरे को फॉलो नहीं करते थे, अब प्रियंका जी को भी वो फॉलो नहीं कर रहे हैं। अब ये थोड़ा सा रहस्यमयी होता जा रहा है। और अगर आप ध्यान से देखें तो मैं ज्यादा पीछे तक तो नहीं, लेकिन 2012 से तो मेरे स्मृति में है कि किस तरह से Robert vadra रायबरेली, मुरादाबाद, फिर अमेठी अलग-अलग कोशिश करते रहे। दिल्ली में उन्होंने बड़ा प्रयास किया, उनके साथ के लोगों का एक बड़ा वर्ग है जो कह रहा है अच्छा चलो ठीक है भाई, आपको टिकट नहीं देना है ना दो, राज्यसभा में भेज दो, उसमें कौन रोकता है। लेकिन Robert vadra को कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। एक बड़ा वर्ग इनके आसपास का था जो इसी वजह से किनारे हो गया, जिसको लगा कि प्रियंका को भी कुछ नहीं मिलेगा। अब प्रियंका के मिलने के बाद क्या Robert vadra वाया प्रियंका ज्यादा दबाव बनाएँगे? क्या प्रियंका के लिए संसद में होने के साथ एक नैतिक जिम्मेदारी भी होती है ना कि आपका पति आपके साथ पूरी ताकत से खड़ा है, जैसा वो बता रहे हैं, तो वो दबाव भी बनेगा क्या? और क्या राहुल इस चीज को पसंद करेंगे? और ये एलओपी वाली सुझाव या सलाह जो है वो सीडब्ल्यूसी भी कह रही, हम लोग भी कह रहे हैं, Robert vadra भी कह रहे हैं, तो rahul gandhi को स्वीकार करने में मुश्किल होनी नहीं चाहिए।
देखिए, एक मैं आपको हमारी मीडिया फ्रेटर्निटी की एक, एक अंदर का सीक्रेट बता देता हूँ। आप सोचते होंगे कि ये बयान कैसे आते हैं, कोई, कोई बयान कैसे देता है, तो हम कई बार हमारे रिपोर्टर्स होते हैं, रिपोर्टर जाते हैं, वो किसी से बात करते हैं, वो बात करना चाहता है तो वो डिस्कशन होता है, वो आपको हम दिखा देते हैं। कई बार जैसे अभी आपने माइक देखा, एएनआई का माइक था, एजेंसीज होती हैं। एजेंसीज का काम क्या होता है, वो सुबह ही जो है कुछ इंपॉर्टेंट लोगों के पास पहुंच जाता है, उनका आदमी अपने आप पहुंच जाता है और वहां पर वो उसको जो जो व्यक्ति को कहना होता है वो कह देता है।
भेज देता
तो ऐसा नहीं है कि कोई दिवस हो या कोई खबर हो जिसकी वजह से Robert Vadra जी के पास पहुंचा गया, उनके पास माइक कैमरा पहुंच गया था और उसमें फिर वो अपना वाला नैरेटिव जो है फिट कर देते हैं रोज।
एक एक लाइन में बोल दूं,
वो मतलब वो हर बार जब माइक आता है तब एक
सिर्फ एक लाइन,
नहीं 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 नहीं, नहीं
ही बात बोलते हैं वो।
सिर्फ एक लाइन, एक लाइन सर।
एक
होता क्या है कि टीवी कैमरा लोगों को दौड़ाए रहता है, मतलब टीवी कैमरा वाले भाग रहे होते हैं, जो रिपोर्टर हैं, जो हम लोग भी कभी रिपोर्ट, मतलब भागता रहता है, दौड़ता रहता है खबर के पीछे। कभी कभी खबर भी कैमरे को दौड़ा लेती है, दौड़ा लेती है, कहती है कि भाई आओ बोलो, हम बोलेंगे। तो ये कुछ उस तरह का दिख रहा है।
मैं मैं कह रहा हूं कि ये कहना चाह रहा था कि ऐसा नहीं है कि कोई कोई अर्जेंसी थी या कोई वजह थी कि रॉबर्ट जी ने यह बात बोली कि मैं मैं संसद में
नहीं मैं मैं
तो मैं वही तो खबर ने दौड़ा लिया ना
दोबारा जाऊं, बस उनको बस कहना था, एक बार और कहना था।
तो ये जो हर्षवर्धन कह रहे हैं मैं उसे और साफ कर देता हूँ। ये भी तो हो सकता है ना Robert Vadra ने जो है उन कहा हो एनआई को कि आप आइए मैं बोलना चाहता हूँ।
ये हाँ एग्जैक्टली ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है।
एग्जैक्टली मैं मैं इसी बात की ओर इशारा करना चाहता था कि
तो ऐसे बहुत सारे पॉलिटिशियन होते हैं जो बोलते हैं फोन
हाँ हाँ, सुबह
भाई
करके भेजिए हम।
उठते ही पहला काम यही करते थे, आ जाओ भाई।
भाई एएनआई एक बार यदि खबर चला देती है तो मैं तो पत्रकार आपकी जमात का आदमी हूँ नहीं, मैं बाहरी आदमी हूँ, लेकिन इतना इतना जानता हूँ कि एएनआई एक बार खबर चला देगी तो पूरे फिर देश में जितनी बाकी बाकी
सर। अब ऐसे मत कहिए
खबर यह है सर, Robert Vadra Robert Vadra 40-50 बार ये बात सुनवा चुके हैं।
चैनल्स हैं, अखबार हैं, वो सब पकड़ लेंगे उसको।
किसको सुनवा रहे हैं ये सब जानते हैं।
सर इस, इसमें
कम से कम 50 बार ये बात सुनवा चुके हैं कैमरे पर
नहीं तो जो बात अभी चली ना कि इसमें जैसे है ना वो दर्द पुराने याद आए एक गाना था, वो बार बार कहीं ना कहीं उनका दर्द झलकता है, वो जाना चाहती हैं।
कि हमको भी जाना है। आ रहा हूं।
और मैं शुरू से ये बात कर रहा हूँ, ये पता नहीं ये ऐसा कहना चाहिए, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि rahul gandhi और Robert Vadra के बीच के रिश्ते जो हैं वो बहुत अच्छे नहीं हैं। और इस चुनाव में भी मुझे ऐसा इसकी झलक दिखाई दी। Robert Vadra यदि चाह लेते हैं कि मुझे संसद जाना है तो क्या मजाल किसी की, सिर्फ रोकना और रोकना किसके बस में।
नहीं नहीं सर, मैं सहमत नहीं।
एक मिनट, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए।
जब प्रियंका को priyanka gandhi की बारी, बारी अब आई है,
मेरे मैंने मैंने कहा ना, इसको रोकने की क्षमता किसमें है?
राहुल,
rahul gandhi और सोनिया गांधी। दो को दो लोग नहीं चाहते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस पार्टी में किसी की हैसियत नहीं जो रोक दें, एक्सेप्ट rahul gandhi और श्रीमती सोनिया गांधी जी।
ठीक,
इन्हीं दोनों ने रोक रखा है। और गुहार जो लगा रहे हैं, वो बार बार वो जो निवेदन कर रहे हैं, तो कायदे से तो उनको अपने घर में करना चाहिए, वो ज्यादा आसान हो जाता। लेकिन कहीं ना कहीं घर से उनको नहीं मिल रहा है, इसलिए वो पब्लिक में आकर के ये बात कर रहे हैं,
हाँ, तभी पब्लिक में बोलना पड़ रहा है।
नहीं तो फिर
ताकि इन पर दबाव भी हो।
हाँ, समीर जी कुछ कह रहे हैं इस पर। हाँ, समीर जी,
देखिए priyanka gandhi और Robert Vadra की शादी 18 फरवरी 1997 को हुई थी उन्नीस से बीस फरवरी को और Robert Vadra ने अपनी दिल की इच्छा बता दी थी सोनिया गांधी को कि मैं राजनीति में जाना चाहता हूँ। उस, उस घटना को 27 साल हो गए। 27 साल से Robert Vadra इस इंतजार में है कि उन्हें पार्टी कभी राज्यसभा में भेजेगी या लोकसभा चुनाव में लड़वाएगी या पार्टी के अंदर कोई बड़ी जिम्मेदारी देगी। लगातार उनके इंतजार के बाद भी उन्हें पार्टी के अंदर कोई न जिम्मेदारी मिली है, न लोकसभा या राज्यसभा जाने का कोई उन्हें इंश्योरेंस नहीं मिला था। priyanka gandhi अब लोकसभा जा रही है इतने बावन साल के बाद, इतना पार्टी के अंदर काम करने के बाद। Robert Vadra को ये लग रहा था कि rahul gandhi की जब wayanad सीट खाली होगी तो उन्हें वहां से लोकसभा जाने को मिलेगा, या rahul gandhi का रायबरेली सीट खाली करते हैं तो वो वहां दावेदारी पेश करेंगे, क्योंकि priyanka gandhi संगठन का काम संभालेगी तो मैं लोकसभा चला जाऊंगा।
जी।
उन्होंने अपनी इच्छा से शायद ऐसा कहा जा रहा है कि priyanka gandhi को बता दिया था कि मैं लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता हूं। अब प्रियंका को पार्टी ने तैयार कर लिया, प्रियंका तैयार हो गई, प्रियंका wayanad से चुनाव लड़ रही है। अब फिर Robert Vadra को लग रहा है कि पांच साल इंतजार करना पड़ेगा। अब खबर ये आ रही है कि Robert Vadra किशोरी लाल जी से दोस्ती बढ़ा रहे हैं कि हो सकता है पांच साल बाद शायद ऐसी स्थिति आए तो अमेठी से चुनाव लड़ने के लिए मेरी जगह खाली हो जाए वहां पर। फिलहाल यह है कि Robert Vadra अभी वो इसलिए उनके साथ अभी उनको तैयार करेंगे पांच साल कि पांच साल आप मेरे लिए सीट खाली कर देना, मैं वहां से लोकसभा चुनाव लड़ूंगा।
उनका इस्तीफा ना करवा दे वो।
फिलहाल मुझे लगता है कि अभी Robert Vadra का तो इंतजार है जो 1997 को जो शुरू हुआ था उसको अभी और लंबा इंतजार करना पड़ेगा। दो हज़ार उनतीस तक उनकी कोई संभावना लोकसभा में जाने की नहीं है और पार्टी उन्हें राज्यसभा में भी नहीं भेजेगी फिलहाल।
नहीं, ये बात आप देखिए, ये तो मतलब बड़ी स्ट्रेंज बात है, बहुत स्ट्रेंज बात है। गांधी परिवार के दामाद बार बार कि मैं जाना चाहता हूं संसद, मैं चुनाव लड़ना चाहता हूं, ये वो बार बार कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं। भाई परिवार में अगर कुछ होना होता तो हो ही गया होता ना। बिल्कुल ठीक कहा आपने, अंदर सुन रही, सुनी जा रही होती तो बाहर कहने की नौबत नहीं आती। भाई बाहर भी कहने की एक, एक लिमिट है, लेकिन आप हर रोज एक ही बात को कह रहे हैं, इससे समझ में नहीं आता कि भाई अंदर खाने चल क्या रहा है।
नहीं नहीं, इससे नहीं नहीं, इससे जो है बाहर बार बार बोलने से Robert Vadra का जो व्यक्तित्व है उनमें गिरावट आ रही है।
हास्यास्पद होता जा रहा है मामला।
हास्यास्पद नहीं, ये हो रहा है ना, जैसे दामाद को कोई पूछ ही नहीं रहा हो, उनका कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं रह रहा है। यहां तक कि priyanka gandhi के फैमिली में, गांधी फैमिली के अंदर उनको वो जो हैसियत जो एक दामाद की है वो भी है या नहीं है, उतना रिस्पेक्ट भी है या
हम्म। अब मुझे नहीं पता
नहीं,
नहीं है,
बीच में ऐसी चर्चाएं
प्रियंका की राजनीति खराब कर रहे हैं
ये ये
शुरू हुई थी।
सर, ये कह के प्रियंका की राजनीति
बड़ा व्यक्तिगत टिप्पणी है,
ये व्यक्तित्व
खराब होगी।
नहीं करना चाहिए इस पर की बातें।
नहीं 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 नहीं, ये व्यक्तित्व के हल्का होने या भारी होने का मसला नहीं है।
लेकिन जिस ढंग से
अगर Robert Vadra इस तरह से बोल रहे हैं तो इसका सीधा सा मतलब है कि वो वहां नहीं बोल पा रहे हैं जहां ये कह के सुना रहे हैं। अगर वो वहां बोल पाते, वहां उनकी सुनी जाती, तो इस तरह से एजेंसी को बुलाकर टीवी चैनल वालों को बाइट देने की आवश्यकता होती क्या?
नहीं, हर्षवर्धन जी,
और देखिए ये भी अब समय नहीं रहा, पहले वाला समय होता तो हो सकता है कि भाजपा ही कृपा कर देती, लेकिन अब तो चूंकि इतने ज्यादा बाहर वालों को दे दिया है कि इधर भी दबाव है, बाहर बोल रहे हैं तो उसका मतलब तो यही है
हर्ष नहीं नहीं, हर्षवर्धन जी, हर्ष
यही रह गया है देखना,
ना।
नहीं नहीं, हर्षवर्धन हर्षवर्धन जी, ऐसा नहीं है कि वो बोल नहीं पाएंगे, जो यहां बोला है वो वहां भी उन्होंने बोला होगा।
Robert Vadra बीजेपी के टिकट पर राज्यसभा जा रहे हैं।
घर के वो दामाद हैं, इतनी हैसियत तो उनकी है ही कि वो अपने आ, सास के सामने, पत्नी के सामने या अपने जो साले के सामने बोल नहीं पाए, बोला होगा, वहां उनकी सुनवाई नहीं है,
नहीं नहीं, कहाँ है?
सर, इसको थोड़ा सा ऑब्जेक्टिवली, इसको पूरा ऑब्जेक्टिवली अगर हम देखें, ये एक बहुत टफ फैसला है कांग्रेस पार्टी के लिए।
इसलिए वो बाहर आकर के बोल रहे हैं।
भाई प्रियंका गांधी राजनीति में जाएं, ये उन्होंने बता दिया कि अब इतने सालों के बाद ये तय हो पा रहा है।
जैसे
अब Robert Vadra, Robert Vadra के पीछे पूरा बैगेज है, अगर कभी कांग्रेस ये करेगी भी तो एक बहुत बड़ा फैसला ये होगा।
चौवन साल में जा रही है करप्शन का, बिल्कुल
लेकिन उसमें इस तरीके से एक किस्म का दबाव Robert Vadra जो बना रहे हैं अपने परिवार पर और पार्टी पर, वो देख करके बड़ा अजीब लगता है।
नहीं, एक बात तो साफ है ना कि वो बाहर इसीलिए बोल रहे होंगे कि अंदर जो है बात नहीं सुनी जा रही होगी या बात नहीं मानी जा रही होगी या सीरियसली नहीं लिया जा रहा होगा उनके इस कोशिश को, तो इसलिए बाहर, वरना क्यों बोलेगा इस बात को।
हम्म
पार्टी में देखिए, कांग्रेस पार्टी का सर्वोच्च नेतृत्व तो वही है, उसी को फैसला करना है, चाहे राज्यसभा भेजना हो चाहे टिकट देना हो, दोनों में ही वो है।
नहीं, लेकिन मुझे
और ऐसे में तो ये भी बात है कि प्रियंका के जरिए भी वो नहीं बोल पा रहे होंगे, rahul gandhi को भी नहीं बोल पा रहे होंगे और सोनिया जी को भी नहीं बोल पा रहे होंगे। तभी ये है कि वो कैमरा पे बोल रहे हैं, क्योंकि जो इच्छा, अगर मुझे चुनाव लड़ने की इच्छा है तो अगर मेरा कोई परिवार में जो है वो अध्यक्ष पार्टी का है और पार्टी का सर्वोच्च वो है, तो मैं तो जाके सीधा बोलूंगा ना मुझे लड़ना है, और वो मानेंगे तो भाई सही है, नहीं तो फिर इसी तरह से।
हम्म कभी आपके आपके रिपोर्टिंग डेज में या उस, या उसके बाद कभी ये चर्चा गंभीरता से आपने सुनी हो कि भाई Robert Vadra को एक्चुअल पॉलिटिक्स में ला सकती है कांग्रेस?
कभी नहीं,
मुझे नहीं लगा, जब तक मैंने ग्राउंड रिपोर्टिंग की है तब तक मैंने ये कभी नहीं सुना कि Robert Vadra जो वाड्रा जो हैं वो पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं। ये बात बिल्कुल होती थी कि सोनिया गांधी को एक गुट जो है वो पूरी तरह से पुश कर रहा था प्रियंका गांधी को कि वो जो है चुनाव लड़ें और वो जो है पार्टी में अहम रोल अदा करें।
priyanka gandhi को इस, इस तरीके से एक्टिव पॉलिटिक्स में लाने की मांग कब से चल रही है आपकी नजर में?
बहुत सालों से, मैं मैं मान सकता
बहुत साल से।
बीस साल हो गए,
हूं कि कम से कम 20 सालों से तो 25 सालों से तो चली।
ओके, जब से rahul gandhi
2000 से चल रही सर, 99 के चुनाव में
हाँ,
संसद सांसद बने लगभग तभी से।
नहीं, उसके पहले से 99 के चुनाव से चर्चा चल रही थी priyanka gandhi की सर।
और ये भी है, ये भी देखिए, वो जो गुट है वो ये मानता है, वो इसीलिए ये मांग कर रहा है, वो बार बार खुले मंच पे भी करता है कि वो ये मानता है कि Priyanka Gandhi could be a better leader for Congress party.
मेरे ख्याल से वो डिबेट अब सेटल्ड है,
नहीं, मैं ये कह रहा हूं,
लेकिन अब तो राहुल गांधी,
अब तो rahul gandhi ही हैं सब कुछ जो है।
ये ये तो कांग्रेस का अपना असेसमेंट है ना, कांग्रेस के अंदर भी गुट है, उस वो गुट जो priyanka gandhi को आगे पुश करता था वो यही कहते हुए करता।
नहीं लेकिन
नहीं, कांग्रेस की लीडरशिप का टसल अब सेटल्ड है आपके हिसाब से या नहीं?
मुझे लगता है कि अब rahul gandhi की जिस तरह से अगर उनको श्रेय दिया जाए इस चुनाव का तो वो तो लगभग सेटल ही है, और अब priyanka gandhi क्योंकि चुनावी राजनीति में आई गई हैं तो इसका मतलब ये जो बात थी कि प्रियंका और राहुल दोनों राजनीति में हो, ये तो सेटल हो ही गया।
ठीक।
देखिए सर, मुझे लगता है कि प्रियंका गांधी अब इतने लंबे समय के बाद सक्रिय राजनीति में आ रही है तो वाड्रा का यह बयान, Robert Vadra का यह बयान प्रियंका की राजनीति के लिए मुश्किल खड़े करेगा। उन्हें तो आप सपोर्ट करना चाहिए कि प्रियंका गांधी राजनीति में आ रही है तो उन्हें इस तरह के बयान देने से बचना चाहिए। वो प्रियंका गांधी को भी रॉबर्ट को समझाना चाहिए कि इस तरह के बयान सार्वजनिक रूप से न दे, जिससे उनकी राजनीति खतरे में पड़े। और जहां तक राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के राजनीतिक वर्चस्व की बात है, मुझे लग रहा है ये स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। अगर यह वर्चस्व की बात होती और प्रियंका गांधी इतनी महत्वाकांक्षा होती तो ये बहुत लंबा समय था जब प्रियंका गांधी इस बात को कर लेती और पार्टी के अंदर विभाजन देखने को मिलता है।
बहुत पहले हो जाता।
जिस तरीके से प्रियंका गांधी ने अपने भाई को सपोर्ट किया राजनीति के बुरे दौर में भी और कभी खुद फ्रंट फुट पर नहीं आई है, मुझे लग रहा है वो राहुल गांधी को ही आगे रखेंगी और पीछे ही वो राहुल गांधी को सपोर्ट करेंगे। सत्ता का वर्चस्व पार्टी के अंदर दोनों के बीच कभी मुझे लगता है देखने को नहीं मिलेगा।
नहीं देखिए देखिए इसमें इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है।
जी, इस पर एक कमेंट फिर मैं जरा आपको मायावती जी की बात सुनाऊँगा।
राहुल और प्रियंका के बीच जिस तरह की एक कहने की भाई बहन वाली दोस्ती, प्यार वो दिखता है, उसमें मुझे भी नहीं लगता कि राहुल और प्रियंका आपस में लड़ते हुए दिखेंगे। लेकिन सत्ता बहुत विचित्र होती है। जब दोनों भाई सदन, भाई बहन सदन में होंगे, दोनों के आसपास के लोगों को प्रतिदिन उनकी बात को लेकर जनता के बीच में जाना है, दोनों की पीआर टीम काम कर रही होगी, कई मसले पर किसने लीड ले ली, किसके कहने से एक्शन हो गया, जब ये स्थापित करना होगा तो उनके आसपास की जो मंडली है वो एक्ट करती है, तब जाकर वो एक तरह का कहें कि तनाव, एक तरह का संघर्ष शुरू होता है।
जी।
निश्चित तौर पर राहुल प्रियंका के बीच में कोई ऐसा संघर्ष है मैं ये नहीं मानता हूं, लेकिन रॉबर्ट और राहुल के बीच में तो कोई मुश्किल है या घर में कोई मुश्किल है, क्योंकि अगर बात वहां सुनी जाती तो इस तरह से Robert Vadra को नहीं कहना पड़ता।
आइए साहब जरा अब हम बात कर लेते हैं मायावती जी की, उनकी पार्टी बसपा की। इस चुनाव में उनको कुछ नहीं मिला, मतलब शून्य, ना वोट ना सीट, कुछ नहीं। अब इसके बाद मायावती जी ने अपने सब बैठा नेताओं के साथ बैठक बुलाई होगी, अपना मंथन किया होगा कि क्या हुआ हमारे साथ चुनाव में। उसके बाद उन्होंने दो पन्ने का एक प्रेस प्रेस नोट निकाला। यह है बीएसपी की राष्ट्रीय स्तरीय बैठक से संबंधित जारी प्रेस विज्ञप्ति दिनांक 23 जून 2024। अब इसमें चुनाव वो हारी तो आ, एक बार वो पहले कह चुकी हैं कि हमने मुसलमानों को बहुत टिकट दिए इस बार, लेकिन अब की बार हमको अगले आगे से हम सोचेंगे कि हम इनको टिकट दें कि नहीं दें। अब इसमें लग रहा था कि शायद वो बीजेपी के लिए कुछ बोलेंगी, मोदी जी के लिए कुछ बोलेंगी। अब मैं इसमें, क्योंकि बहुत लंबा है सब कुछ, मैं एक लाइन आपके लिए पढ़ के सुना रहा हूँ, उससे आप सब समझ जाएंगे क्या कहना चाहती है मायावती, उनके निशाने पर कौन है। ये देश की अभी हाल ही में 18वीं लोकसभा के हुए आम चुनाव संपन्न होने के बाद पार्टी की राष्ट्रीय स्तरीय पहली बड़ी बैठक थी, जिसमें इस बार विरोधी पार्टियों द्वारा चुनाव में विशेषकर संविधान बचाओ जैसे अनेक मुद्दे उठाए गए और इसको लेकर गलत प्रचार से गुमराह होकर पार्टी का जबरदस्त नुकसान हुआ। मतलब कह रहे हैं कि लोग गुमराह हो गए विरोधी पार्टियों के लोकतंत्र बचाओ वाले नारों से, उनके लोग, उनका वोटर गुमराह हो गया और उनके पास चला गया। यह बात तो बीजेपी कहती है कि कांग्रेस पार्टी ने, बाकी विपक्षी सपा ने, इन सब ने जो है झूठा एक मैसेज चला दिया कि संविधान खत्म कर देंगे, लोकतंत्र पर खतरा है, और लोगों ने डर के मारे उधर उनकी ओर उनकी ओर वोट कर दिया। यही बात मायावती कह रही है, वो तो सेकंड कर रही है जो बीजेपी कहती है उसको।
देखिए, मुझे लगता है कि मायावती इसलिए कह रही हैं क्योंकि उनको लग रहा है कि जो उनका वोट बैंक था उस पर डाका पड़ा है। देखिए, 15-16 प्रतिशत वोट बैंक उनका मायावती का जो होता था वो लगभग इंटैक्ट रहता था, वो जाकर के नाइन दस, नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास वोट आया। इसका मतलब कि 5-6 परसेंट वोट जो है, जो उनका सॉलिड वोट बैंक, उनका वोट बैंक हुआ करता था, वो छिटक करके कांग्रेस और गठबंधन की तरफ चला गया। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि उनको लगा, दलितों को लगा कि अच्छा, ये जो नरेंद्र मोदी का प्रहार होगा आरक्षण, आरक्षण को लेकर के, उसको रोकने का काम जो है वो कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी कर सकती है। मायावती के साथ ये संदेश ये वाकई घर कर गया होगा कि ये वाकई जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं और ये उनसे लड़ नहीं रहेंगे, ये हमारा नहीं बचा सकते हैं। या उनको लगा होगा कि ये गठबंधन इमर्ज करके दिया आता है तो अल्टरनेटिव विकल्प हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय स्तर पर।
नहीं, आपने जो पहली बात कही, अगर उनके वोटर को ये लग भी रहा था कि भाई ये लोकतंत्र बचाओ आरक्षण बचाओ वाले नारे में दम है,
तो वैसे में तो भारतीय जनता पार्टी के साथ वो नहीं जाते हैं ना, उन्हीं की तरफ जाएँगे ना।
नहीं नहीं तो वो, हाँ, वो वो बसपा को वोट कर सकता था, उसने भरोसा नहीं किया मायावती
नहीं देखिए, मैं इसका
नहीं,
जी पर।
एक एग्जाम्पल आपको देता हूं, इसका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल।
मैंने ये, मैंने, मैंने कहा एक बस दस है, उनको लगा कि बीएसपी जीत नहीं सकती है,
हाँ
हम्म
बीएसपी नहीं जीत सकती है, इसलिए हमको समाजवादी पार्टी लड़ रही है। आपने हमने शुरू से देखा था कि समाजवादी पार्टी बीएसपी जो है वो लड़ते हुए नहीं दिख रही थी उत्तर प्रदेश में।
हम्म
देखिए, इसका एक
उनको लगा कि ये लड़ते हुए लड़ रहे हैं, यही जीत सकते हैं। ऐसे कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ऐसा हुआ है कि दलितों ने इस प्रकार का कहा कि ये ये सवर्ण जीत जाएगा इसलिए नहीं, चलो इसको हटाओ, इसको वोट कर दो।
नहीं नहीं, इस बार नहीं नहीं सर, मायावती का इस बार जो सबसे बड़ा डर रहा है चंद्रशेखर का नगीना से जीतना। चंद्रशेखर ने जिस तरीके से दलित वोट बैंक लिया और नगीना से वो निर्दलीय चुनाव जीत गए, मायावती को डर बैठ गया है कि चंद्रशेखर कहीं बहुजन समाज पार्टी का पूरा वोट बैंक न लेके जाए।
हाँ,
जिस तरीके से मायावती घर के बाहर नहीं निकली, वो चंद्रशेखर दलितों के लिए जिस तरह संघर्ष सड़क पर कर रहे थे, वो निर्दलीय चुनाव जीत जाते हैं वो वहां पर अपनी पार्टी के दम पर। यह मायावती को डर दिखा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा मुस्लिम वोट बैंक तो समाज समाजवादी पार्टी और कांग्रेस लेकर चली जाती है, मेरा दलित वोट बैंक चंद्रशेखर रावण लेकर चला जाएंगे, तो फिर मेरे पास क्या बचेगा। और मुझे लगता है इसी कारण जो सैंतालीस दिन पहले मायावती ने अपने भतीजे को आकाश आनंद को कहा था कि वो मैच्योर नहीं है, सैंतालीस उसे दिन बाद उसे मैच्योर मान लिया और उसे बिल्कुल, और उसे पूरी कमान सौंप दी।
आकाश आनंद को वो डेढ़ महीने में मैच्योर हो गए, वा, वापस अपने पद पर आ गए। और उनका इनके इनके सारे पोस्ट जो इनको पहले दी हुई थी, जो मैंने ले ली थी, वापस दे रही हूँ।
यह डर है कि अपना 47 डेज के अंदर, और यही डर मायावती को वापस आकाश आनंद की तरफ जिम्मेदारी देने के लिए, और रावण जो जीत गए थे चंद्रशेखर रावण नगीना से, वो एक बड़ा डर मायावती को बैठ गया है।
हाँ भाई, इस चुनाव में हुआ ना ये, ना मुसलमानों ने उन पर भरोसा किया और ना उनके कोर वोट दलितों ने उन पर भरोसा किया।
बिल्कुल न दलितों उन्होंने उनको वोट किया।
तो ये तो उनका जो डर है वाकई आधार है उसका।
देखिए नगीना बड़ा एग्जाम्पल है कि अगर हम ये मान लें कि मायावती का वोट जो है वो इस कारण के ये जीतेंगे नहीं, इस कारण शिफ्ट होगा, तो मायावती का वोट शिफ्ट हो गया है।
चला गया,
चला गया। क्योंकि अगर आप इस बार गया है, क्यों 19.77 परसेंट उनका 2014 और 2019 में भी 19 पॉइंट समथिंग था, तो इस बार अगर वो 10 परसेंट पे पहुंच गए, 9 पॉइंट समथिंग पे पहुंच गए, तो ये तो पूरी तरह से चला गया।
पहले चला गया था या इस बार गया?
और दूसरा देखिए, नगीना बड़ा बड़ा एग्जाम्पल है कि वोट उसको दिया गया जिसको जिसका लग रहा था कि ये जो है हमारे लिए काम कर सकता है। वहां पर अगर जो है आजाद पार्टी को वोट दिया गया तो इस कारण से दिया गया कि ये जो है मायावती जो है सीरियस कंटेंडर है ही नहीं। आप बाकी 16 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आपको बता सकता हूं जहां पर उन्होंने अपने कैंडिडेट खड़े किए, वो कैंडिडेट जो है उनको उतने वोट मिले जितने कि विक्ट्री मार्जिन था, तो वो वोट कटुआ तो बन गए, लेकिन किसी ने उन्हें इस चुनाव में सीरियस कंटेंडर नहीं माना बसपा, और यही कारण।
हम्म बसपा को। त्रिपाठी जी।
नहीं देखिए, मुझे लगता है कि मायावती के लिए चिंता की वजह कोई चंद्रशेखर नहीं है। चंद्रशेखर के पास ना तो कैडर है, ना चंद्रशेखर एक लोकसभा से आगे कुछ जाने की स्थिति में, ना वो ये स्थिति बना पाए कि उस विपक्षी गठजोड़ में जा पाते। मायावती की असली चिंता वो है जो कांग्रेस पार्टी मुस्लिम और दलित अपने पुराने वोट बैंक को पूरे देश में इकट्ठा करती दिख रही है। ये मायावती की सबसे बड़ी समस्या है, इसीलिए उनका निशाना और कोई नहीं है, उनका निशाना कांग्रेस पार्टी है। क्योंकि अगर एक बार दलितों के मन में ये घर कर गया, और देखिए आकाश आनंद के पास बहुत बड़ा अवसर है, और इसको मैं कहता भी हूं कि जब कोई पार्टी बड़ी हो जाए तो उसके जो शाख हैं, टहनियां हैं, वो टूट टूट कर गिरती हैं, उसको संभाल के रख पाना वो बहुत कठिन काम होता है। लेकिन जब आप जमीन पर आ गए हैं तो जमीन पे बीज डाल के उसको बड़ा पेड़ बनाना वो आसान होता है, बस थोड़ा सा डेडिकेशन चाहिए, समर्पण चाहिए। और आकाश आनंद ने चाहे राजस्थान विधानसभा चुनाव हो, चाहे उत्तर प्रदेश का चुनाव हो, उन्होंने ये कोशिश की। मुश्किल उनकी यह है कि बोलते बोलते बहक जाते हैं, कई बार ऐसे शब्दों का चयन करते हैं जो पूरी तरह से अमर्यादित होता है। जब आप टॉप पर हैं, यानी आप ही को नेशनल कोऑर्डिनेटर बनाया, अपना उत्तराधिकारी बनाया, तो आपको दलितों में वो छवि दिखानी होगी जो कांशीराम की थी, जो मायावती की थी, और वो आज आपको दिखाना है। तो असली लड़ाई ये है। ये जो बाकी चीजें हैं ये साइड की चीजें हैं, ये तो ठीक है नगीना से जीत गए, अगली बार हार जाएंगे या जीतेंगे तो चलो ठीक है थोड़ा अपना बोलेंगे।
हम्म
ऐसे तो जिग्नेश मेवानी एक समय में बड़ा नेता मान लिया, देश में ऐसे ढेर सारे नेता हुए।
हाँ बिल्कुल
अठावले साहब एक समय में लगता था कि बड़े अच्छे नेता हो गए हैं, वो वंचित बहुजन अघाड़ी वाले अंबेडकर साहब के परिवार के वो बड़े, तो ये सब बड़ी बात नहीं होती। बड़ी बात यह है कैडर किसके पास है, वोट पूरा का पूरा डेडिकेटेड वाला शिफ्ट कैसे हो रहा है, वो महत्वपूर्ण
भाई, अगर मायावती जी ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि rahul gandhi का आरक्षण बचाओ और लोकतंत्र बचाओ का कार्ड चल गया, तो उस पर डॉक्टर साहब मैं कह रहा हूं उस आदमी की खोज होनी चाहिए।
देखिए, जाटो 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 वोट जो है आज भी, जाटो वोट आज भी जो 19 परसेंट की बात की जा रही है ना, जाटो वोट आज भी बाई एंड लार्ज है मायावती जी के साथ रहा है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
हम्म
मुस्लिम वोट कंप्लीटली शिफ्ट कर गया, जो 10 परसेंट या जो वोट
नहीं,
उन्नीस परसेंट में जाटव नॉन जाटव दोनों
मैंने
अगर
नौ परसेंट जाटव।
हाँ मैं हाँ मैं
नौ नौ प्रतिशत ही जाटव है, लेकिन ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि उन्नीस दशमलव तीन से अगर नौ दशमलव तीन रह गया, सीधे सीधे दस प्रतिशत गया तो सब जाटव नहीं है।
तो सारा ही चला गया।
नहीं नहीं मैं
इसका मतलब जाटव गैर जाटव दोनों मायावती से खिसका। और मैं फिर कह रहा हूं, ये समाजवादी पार्टी को नहीं खिसका है, ये खिसका कांग्रेस पार्टी को है। कांग्रेस के साथ समाजवादी पार्टी थी और अखिलेश यादव ने जो कास्ट कॉम्बिनेशन था वो बहुत अच्छे से चुना, उसकी वजह से वो भरोसा बना, कांग्रेस को वोट किया।
दलितों ने सपा को नहीं कांग्रेस को वोट किया।
मतलब उनके उनके दिमाग में वही था कि राष्ट्रीय पार्टी है ये जाएगी, लेकिन उसमें समाजवादी पार्टी और कांग्रेस दोनों की रणनीति की प्रशंसा की जानी चाहिए और जो जातीय समीकरण साधा उसकी प्रशंसा की जानी चाहिए।
देखिए
ये रणनीति किसकी थी मैं कह रहा हूं, इसकी खोज होनी चाहिए, किसके दिमाग की उपज थी कि ये, ये
हर्षवर्धन हर्षवर्धन जी हर्षवर्धन जी हर्षवर्धन जी ध्यान रखिए
देखिए इस पे
बात कहो चुनाव में चल जाएगी।
हर्षवर्धन जी एक चीज ध्यान रखिएगा, कांग्रेस पार्टी चुनाव नहीं उतना ज्यादा लड़ी, सत्रह सीट पर ही चुनाव लड़ रही थी।
इस पे मैं आपको बताऊं, हम लोग 19 के चुनाव में भी बात किए थे। एक मिनट सर, बस इसको एक मिनट बस कंप्लीट कर लो। नहीं, इसीलिए मैं कह रहा हूं, इसीलिए कह रहा हूं, जब 19 के चुनाव में भी एक अमेरिकन या यूरोपियन प्रोफेसर थे जो बहुत बड़े इलेक्शन स्ट्रेटजिस्ट माने जाते हैं, वो बाकायदा rahul gandhi और उनकी छवि बना रहे थे। उस वक्त भी जो चौकीदार चोर है जो राफेल वाला आया था, उन्हीं के उससे आया था। उस वक्त भी कहा गया था कि rahul gandhi को अपना इलिटिज्म छोड़ना है, तो उसी के लिए आप देखा खेत में खड़े हो गए, ट्रक पे चले गए, वो सब असर नहीं किया। लेकिन शायद ये जो संविधान संविधान संविधान, वो कई बार जब आप कोई झूठ बात भी कहते हैं तो सच हो जाती है। और राजनीति में ये सब करते हैं लोग, हर कोई करता है। rahul gandhi भी करके सफल हो गए। अब भाजपा की जिम्मेदारी है कि वो जनता को सच बताए।
चले।